किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे mungfali ki kheti के बारे में। mungfali ki kheti में किसान भाई किस प्रकार से उत्पादन को बढ़ा सकते हैं, मूंगफली में फूल आने के बाद वो कौन से ज़रूरी काम है जो सभी किसानों को करना चाहिए जिससे प्रति पौधे में ज़्यादा से ज़्यादा मूंगफली का विकास हो और मूंगफली का उत्पादन भी अधिक निकले। वीडियो को आखिर तक देखिए। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को अन्य किसानों तक शेयर भी जरूर कीजिए। mungfali ki kheti के बारे में बात करें तो अधिकतर क्षेत्रों में mungfali ki kheti की जाती है। इस साल मंडी भाव भी काफ़ी अच्छे हैं। मूंगफली की बुवाई के बाद जब फ्लोरिंग अवस्था शुरू होती है, जैसे कि सोयाबीन में फूल निकलते हैं, ठीक उसी प्रकार से मूंगफली में भी फूल निकलना शुरू होते हैं। उस समय पर पौधे के अंदर ज़मीन में मूंगफलियाँ बनना शुरू हो जाती है। छोटे छोटे दानों का भराव लेकर मूंगफली का विकास शुरू हो जाता है। इस समय पर आपको तीन ज़रूरी काम करने होते हैं, जैसा कि पहला काम मूंगफली में बारिश सूखने पर स्प्रिंकलर से सिंचाई। अभी के समय पर हमारे क्षेत्र में भी बरसात नहीं हो रही है और मूंगफली की फ्लोरिंग अवस्था में चल रही है। इस समय पर अगर बरसात दो से चार दिन के अंतर हो जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन लंबे समय तक बरसात ना हो तो इससे हमारे उत्पादन पर असर हो सकता है, क्योंकि मूंगफली ज़मीन के अंदर लगती है। अगर खेत में नमी सूखेगी, ज़मीन के अंदर से भी नमी सूखेगी तो निश्चित तौर पर उत्पादन पर इसका असर पड़ेगा। खास करके मूंगफली की फसल में सबसे ज़्यादा बारिश का इफेक्ट देखा जाता है। हो सके तो स्प्रिंकलर से आप सिंचाई कर सकते हैं, जिससे ज़मीन में नमी बनी रहे, पौधा एकदम स्वस्थ रहे, नमी युक्त रहे, जिससे मूंगफलियों का विकास चलता रहेगा। पहला काम आपको ये करना है। इसी के अलावा दूसरा काम करना है मूंगफली में सल्फर का प्रयोग। मूंगफली एक तिलहनी फसल है। मूंगफली में पीलापन कई बार आ जाता है, जिससे पौधे की ग्रोथ रुक जाती है और फल फूल उतने ज़्यादा नहीं आ पाते हैं। अगर आपने मूंगफली में सल्फर का प्रयोग नहीं किया है तो सल्फर दानेदार जो बेंटोनाइट आता है उसका प्रयोग आप कर सकते हैं। अगर खेत की तैयारी में S S B single super phosphate दिया है तो दोबारा सल्फर देने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपने अभी तक सल्फर नहीं दिया है तो आप सल्फर दानेदार के माध्यम से सल्फर का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि इसके बाद आप अगर सल्फर देंगे तो उतना अधिक फ़ायदा आपको नहीं मिलेगा। सल्फर का प्रयोग करने के बाद भी पाँच से दस दिन लगते हैं उसका रिजल्ट आने में, तो आप इस समय पर प्रयोग करें ताकि समय पर आपको रिजल्ट मिले। तीसरी चीज़ आती है मूंगफली में कीटनाशक फंगिसाइड का स्प्रे। बहुत से किसान भाई ध्यान नहीं देते सोयाबीन या अन्य फसलों में तो किसान भाई समय समय पर स्प्रे करते रहते हैं, लेकिन मूंगफली की फसल में स्प्रे नहीं करते। इस साल मूंगफली में मच्छर मोले का अटैक काफ़ी ज़्यादा दिखाई दे रहा है। मच्छर या मोला अगर मूंगफली की फसल में लग जाए तो इससे मूंगफली के पत्तों का विकास रुक जाता है, पौधा पीला पड़ना शुरू होता है, बढ़वार रुक जाती है, ग्रोथ संबंधी समस्याएं आती है। मूंगफली भले ही ज़मीन के अंदर लगती हो, लेकिन अगर पौधा ऊपर से ख़राब होगा, ऊपर से बीमारियों का शिकार होगा तो मूंगफली की संख्या कम आएगी, क्योंकि पौधे में पोषक तत्वों की पूर्ति नहीं हो पाएगी, जिस कारण से उत्पादन कम निकलेगा। मूंगफली की फसल का समय पर निरीक्षण करें। अगर फसल में मच्छर मोले का अटैक नजर आता है तो समय पर कीटनाशक और फंगिसाइड दवाइयों का स्प्रे आप कर सकते हैं, जिससे पौधा एकदम स्वस्थ रहेगा, फल फूल तेज़ी से आएंगे और उत्पादन में बढ़ोतरी होगी। इसके अलावा मूंगफली की फसल में समय समय पर एनपीके घुलनशील खादों का प्रयोग आप करते रहे, जिससे भी बेहतरीन अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे।
मूंगफली की ग्रोथ नहीं रुकेगी, पौधा हरा भरा एकदम स्वस्थ रहेगा, फल फूल भी अच्छे से आएंगे और उत्पादन में बढ़ोतरी होगी। उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और अन्य किसानों तक शेयर करें। धन्यवाद।